मध्य प्रदेश की राजनीति में कमलनाथ सरकार के लिए उनके अपने ही मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं। ऐसे में कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने वन मंत्री उमंग सिंघार की सोनिया गांधी को लिखी चिट्ठी पर जमकर बेबाकी दिखाई और दिग्विजय सिंह का खुलकर बचाव भी किया है। एमपी न्यूज के editor in chief Mahendra Singh Songira के साथ खास चर्चा के दौरान मंत्री वर्मा ने बातों ही बातों में कई मसलों पर बेबाकी दिखाई है। देखिए खास रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश की सूबे की सियासत में जिस तरह से लगातार सियासी वातावरण बना हुआ है, वो कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है। अब मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार के ही वन मंत्री उमंग सिंघार ने एक पत्र लिखा है। उनके इस पत्र से सनसनी फैल गई है क्योंकि उन्होंने सीधा आरोप लगाया है कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह पर कि दिग्विजय सिंह सरकार को कमजोर कर रहे हैं। क्या वाकई में ऐसे कुछ हालात हैं? तमाम मसलों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के दिग्गज नेता और मध्य प्रदेश के लोक निर्माण मंत्री श्री सज्जन सिंह वर्मा जी। सीधी बात करते हैं। आदरणीय वर्मा जी, आपका पहला प्रतिकार क्या है, पहली टिप्पणी क्या है, किस तरह से इस पत्र को देखते हैं और क्या वाकई में मध्य प्रदेश की सरकार को कमजोर करने की साजिशें शुरू हो गई हैं, तेज हो गई हैं?
देखिए, मैं समझता हूँ कि शायद उमंग सिंघार ने इस तरह का कोई पत्र नहीं लिखा होगा, मैं ऐसा मानता हूँ। और यदि गलती से लिख भी दिया होगा तो मन की पीड़ा की अभिव्यक्ति शायद इस तरह ठीक नहीं है। उमंग सिंघार एक बहुत वजनदार लीडर है हमारा, और हमारे हाईकमान आदरणीय राहुल गांधी से सीधा उनका जुड़ाव है। और राहुल गांधी को उमंग सिंघार यदि कोई बात कहते हैं तो मैंने अक्सर देखा है कि कभी उमंग सिंघार की बात टालते नहीं हैं। तो देखिए, मेरा ये कहना है कि सरकार को कमज़ोर करने का दिवा स्वप्न देखने वाले लोग ये समझ लें कि कांग्रेस की सरकार बहुत मजबूत है। ये मैं उस परिप्रेक्ष्य में बोल रहा हूँ। मेरे सामने अभी राकेश सिंह का बयान भी आया है। राकेश सिंह ने भी कहा कि हम अब फ्री हो गए हैं सदस्यता अभियान से। नकली सदस्यता अभियान था, उससे फ्री हो गए, हम सड़कों पे उतरेंगे। राकेश सिंह जी को मैं बता रहा हूँ कि भैया बता दो कहाँ कहाँ जाओगे, वो सारी सड़कें अच्छी बनवा देता हूँ, बढ़िया पेच रिपेयर करवा देता हूँ, क्योंकि बारिश का समय है, एकदम से डामरीकरण नहीं हो पाएगा, तो बढ़िया पेच रिपेयर वगैरह करा के तैयार करा देता, आ जाओ सड़क पे, हम भी दो दो हाथ करने के लिए कांग्रेस के लोग तैयार हैं। तो उमंग सिंघार की जहाँ तक बात है, उनके मन की वेदना होगी, पीड़ा होगी, पर जो आदमी सीधे राहुल गांधी से जुड़ा हुआ है, हमारे नेता से, वो सीधे एक फ्लाइट पकड़ी, दिल्ली गए, अपनी बात रखी और आ गए। तो मेरी नज़र में लिखा नहीं होगा पत्र, यदि लिखा है तो सीधे राहुल गांधी जी के हाथ में देना चाहिए, प्रेस में नहीं देना चाहिए।
लेकिन माननीय मंत्री जी, क्या लगता है ये बार बार पत्राचार आखिर क्यों चल रहा है? पहले दिग्विजय सिंह जी ने मंत्रियों को पत्र लिखा कि जो तब अब तक के जो आवेदन निवेदन है उसे पूरा कर लिया जाए, और अब मंत्री जी ने ही उनके खिलाफ पत्र लिख दिया, तो ये पत्र वार्ता कब तक चलती रहेगी?
मुझसे भी कई पत्रकारों ने पूछा कि आ, क्या आदरणीय दिग्विजय सिंह जी का लिखा हुआ पत्र आपको मिला है, आपने क्या रिएक्शन दिया? मैंने मुझे अभी इस तरह का कोई पत्र मिला नहीं है और मैंने अपनी बाइट में कहा भी है कि दिग्विजय सिंह जी हमारे कद्दावर नेता हैं और उन्हें तो सीधे फ़ोन पे यदि कोई वो आज्ञा दें मोबाइल पे तो उनकी आज्ञा का उल्लंघन हम लोगों को करने की औकात नहीं। हम लोग उनकी बात को सीरियसली लेते हैं और पूरा करते हैं। अब बात वही आई उमंग सिंघार वाली कि यदि पत्र लिखा है तो मीडिया में क्यों दे रहे हो आप, यदि दिग्विजय सिंह जी ने लिखा है तो मीडिया में क्यों दे रहे हो आप। बरोबर का हिस्सेदारी है। पर मेरा तो यही कहना है कि दिग्विजय सिंह जी यदि मोबाइल पे कोई आदेश दे तो हम तो अपने विभाग से संबंधित हो, जिलों से संबंधित हो, हम कटिबद्ध हैं उनकी आज्ञा का पालन करने के लिए।
एक पुरानी कहावत मुझे याद आती है कि अपनों ने ही जो है पूरा जो है मंजिल है जो है वो दूर कर दी, अपनों ने ही जो है अपनों के लिए गड्ढे खोद दिए। कुछ ऐसे हालात मध्य प्रदेश में ऐसे बन रहे हैं, आपको लगता है कांग्रेस पार्टी के ही जो नेता हैं वो मुश्किलें खड़ी कर रहे हैं मुख्यमंत्री कमलनाथ जी के समक्ष और सरकार के समक्ष? आपको लगता नहीं कि पहले घर में सुधार अभियान चला लिया जाए फिर बाहर जाकर कोई बात?
मैं आपके प्रश्न का औचित्य समझ रहा हूँ महेंद्र भाई। दिग्विजय सिंह जी की बात भी आप कर रहे हैं और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की बात भी आप, इस प्रश्न के पीछे दो ही चेहरे छिपे हुए हैं। देखिए, मैं जितना ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को जानता हूँ, उनका डीएनए मैं जानता हूँ, कांग्रेस का खून उनकी रगों में दौड़ता है और जो लोग ये बातें कर रहे हैं, चाहे कोई मीडिया चैनल हो या अलग धड़े के नेता हों, अभी बीच में चला कि सिंधिया जी जा रहे हैं, बीजेपी में जा रहे हैं, जिस आदमी ने खून और पसीने से कांग्रेस को सींचा है, चुनाव में हार और जीत बहुत अलग मसला है, लेकिन आज भी ज्योतिरादित्य सिंधिया का कद मध्य प्रदेश नहीं पूरे भारत में एक अलग अहमियत रखता है, उनका वजूद एक अलग अहमियत रखता है। इसीलिए राहुल गांधी जी ने उस समय उन्हें उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य की जवाबदारी दी और आज सोनिया जी ने महाराष्ट्र जैसे बड़े राज्य, जो भारत की आर्थिक राजधानी महाराष्ट्र माना जाता है, वहाँ में विधानसभा के चुनाव हैं, स्क्रीनिंग कमेटी का चेयरमैन ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को बनाया। उनके हाथ के नीचे बड़े-बड़े नेता हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे, इस तरह के कई बड़े कद के नेता हैं, तो उनका महत्व अपने आप में है और वो कांग्रेस के लिए सदैव काम करेंगे। दिग्विजय सिंह जी की जहाँ तक बात है, कोई कितनी भी बात कर ले, लेकिन कांग्रेस ने दिग्विजय सिंह जी को जितना दिया है, निश्चित रूप से उस कर्ज से ना सज्जन वर्मा उबर सकते हैं, ना दिग्विजय सिंह जी उबर सकते हैं। तो ये भ्रांतियाँ उन लोगों ने अब अपने मन से हटा देना चाहिए कि दिग्विजय सिंह ज्योतिरादित्य सिंधिया कहीं कांग्रेस को कमज़ोर करेंगे या कोई अड़चने पैदा करेंगे, शायद ऐसा नहीं होगा।
लेकिन इस बीच में मुख्यमंत्री कमलनाथ जी की प्रतिक्रिया का भी इंतजार रहता है, क्योंकि जब इस तरह की बातें आती हैं, अफवाहों का दौर चलता है, तो मुख्यमंत्री जी की चुप्पी भी जो है कहीं ना कहीं सवालिया निशान खड़ा करती है। आपको क्या लगता है मुख्यमंत्री कमलनाथ जी का क्या दृष्टिकोण होगा ऐसे हालात?
मुख्यमंत्री कमलनाथ जी को बोलने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। हम जैसे लोग हैं अभी बोलने के लिए, हम लोग इतने वर्षों से हम लोग भी जुड़े हैं कमलनाथ जी से, पैंतीस चालीस साल का राजनीति का तजुर्बा हो गया है और इतने वर्षों से कमलनाथ जी के साथ काम करने का जो अवसर मिला है तो उनके मनोभाव हमसे ज़्यादा कौन समझ सकता है। उन्हीं मनोभावों की अभिव्यक्ति हम लोग करते हैं।
क्या शिवराज सिंह चौहान कोई चैलेंज दे रहे हैं क्या? गांव-गांव जा रहे हैं, कभी सीहोर में काफिला रुकवा लेते हैं, अब गंज बासोदा पहुंचे, वहां पर भी जो है डीएम को उन्होंने कहा कि फसलों का मुआवजा यदि सरकार नहीं देगी तो सड़कों पर उतरेंगे। तो क्या कोई चैलेंज बन रहे हैं क्या आपको?
देखिए, जिस व्यक्ति की आवाज़ उनकी पार्टी में ही कमज़ोर पड़ गई हो, शिव जी शिवराज जी की आवाज़ उनके भारतीय जनता पार्टी जैसे दल में कमज़ोर पड़ गई, अब करने का कुछ है नहीं उनके पास, तो अभी उन्होंने आरोप लगाया था और बड़ा व्यंग्यात्मक बात कही थी कि कमलनाथ जी के पैर पड़े हैं इसलिए बारिश बहुत कम हुई है। अब बारिश ज़्यादा हो गई तो उनकी बोलती बंद हो गई। अब फसलें ज़रूर हमारे किसान भाइयों की कुछ सीमा तक ख़राब हुई हैं। मैंने शिवराज चौहान को कहा था कि भैया सड़क सड़क पे टेंट लगाते, कहीं पचास लोग इकट्ठा हो रहे हैं, कहीं सौ लोग इकट्ठा हो रहे हैं, भाषण देते हुए चले जा रहे हो कि दिन की खाना पूर्ति ताकि हाईकमान को भेजे कि देखिए मैं कितना एक्टिव हूँ। <coughs> जिस तरह पहले उड़न खटोले में उतरते थे खेतों में, अभी कार से जा रहे हो तो कम से कम देखो तो सही कि सोयाबीन की फसल जो किसान बोल रहा है कितना ख़राब हुआ है, कितना नहीं हुआ है। किसान के साथ खड़े तो हो, अपने नेताओं के साथ खड़े हो गए, भाषण ठोक दिया और चल दिया, काम कुछ बचा नहीं है। मेरा जवाब लंबा ज़रूर हो गया, पर ये डिफाइन करना मेरे लिए ज़रूरी था कि अब उनकी आवाज़ में दम नहीं है, उनके आंदोलन में दम नहीं है। किसानों के लिए हमारी कांग्रेस की सरकार कटिबद्ध है। सारे जिला कलेक्टरों को निर्देश दे दिए कि बहुत व्यवस्थित ढंग से सर्वे करके ला के दें ताकि पूर्ण रूप से उन्हें बीमे का लाभ मिल सके।
शिवराज जी में दम नहीं है, लेकिन कैलाश विजयवर्गीय तो बार बार आपकी पार्टी पर सवाल उठाते हैं। अब उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को लेकर कहा कि दिग्विजय सिंह अगले अध्यक्ष होंगे, सिंधिया जी को फिर एक बार जो है मध्य प्रदेश से दूर कर दिया जाए। क्या उनके दावों में कोई सच्चाई?
यदि गोपी कृष्ण नीमा जो इंदौर के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं, यदि कैलाश विजयवर्गीय उनकी जगह ले लें तो हम दिग्विजय सिंह जी को मध्य प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष बना देंगे। दिग्विजय सिंह जी का कद बहुत बड़ा है, कैलाश विजयवर्गीय अभी समझ नहीं पा रहे हैं। जिस दिन दिग्विजय सिंह जी ने चमत्कार दिखाया उस दिन चारों खाने चित पड़े मिलेंगे कैलाश विजयवर्गीय।
चलिए, आखिरी सवाल, देश में एक बार फिर आर्थिक मंदी को लेकर चिंतन हो रहा है, जीडीपी लगातार जो गिर रही है उसे लेकर चिंतन हो रहा है। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का भी वक्तव्य आ गया है। क्या वाकई में मध्य प्रदेश की सरकार और एक जिम्मेदार मंत्री होने के नाते क्या आप भी चिंतित हैं इस आर्थिक मंदी के दौर से?
देखिए, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी से बड़ा अर्थशास्त्री इस समय पूरे भारतवर्ष में नहीं है। जिस व्यक्ति ने आर्थिक झंझावत जब पूरे विश्व में चल रहा था, आर्थिक स्थिति अमेरिका जैसे देश की डामाडोल हो गई थी, उस समय प्रधानमंत्री रहते हुए उस अर्थशास्त्री ने भारत की अर्थव्यवस्था इतनी मजबूती से संभाल के रखी थी कि चारों तरफ अंधियारा हो गया लेकिन भारत में उजाला था। यदि मनमोहन सिंह जी कोई बात कर रहे हैं तो मैं तो नरेंद्र मोदी को सलाह दूँगा कि डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को बुला के कुछ ज्ञान की बातें ले लो तो ये अर्थव्यवस्था संभल पाएगी। पाँच प्रतिशत से भी कम जा रही है जीडीपी और एक लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपया आरबीआई से आपने दादागिरी से झटक लिया नरेंद्र मोदी साहब, उसके दुष्परिणाम भारत की जनता को भोगना पड़ेंगे। ये उसी तरह होगा जिस तरह आपने बिना बताए नोटबंदी कर दी थी, जिस तरह आपने अविवेकपूर्ण ढंग से जीएसटी लागू की, जो ये जीडीपी जो गिर रही है ये दोनों कारण थे, नोटबंदी और जी जीएसटी लागू करना। ये तीसरा काम आपने और कर दिया, एक लाख चौहत्तर हज़ार करोड़ लेके, ये चार परसेंट से भी नीचे चली जाएगी। तो मनमोहन सिंह जैसे विद्वान व्यक्ति हैं भारत में, उनकी यदि सलाह ले ले तो आज भी भारत की अर्थव्यवस्था संभल सकती है।
बड़ी बात है, यहाँ पर अपनी बेबाक राय, दबंग आवाज़ और स्पष्ट नजरिए के साथ ये थे मध्य प्रदेश के दिग्गज नेता और कैबिनेट मंत्री श्री सज्जन सिंह वर्मा। फिलहाल वीडियो जर्नलिस्ट राकेश राठौर के साथ Mahendra Singh, MP news, Indore.